First Corinthians chapter 12, बारहवां अध्याय में, और वहाँ पर हम देखते हैं, हम कुछ संडे से, मेरे ख्याल से हमने जून में शुरू किया था और अभी तक हमारा अध्ययन जारी है। पिछले संडे मैंने आपको किस बारे में बताया था? सामर्थ के काम के विषय में, अद्भुत या आश्चर्य काम या मिरेकल्स के बारे में बताया था। और हमने देखा कि पवित्र आत्मा कुछ लोगों को ये वरदान देता है या ये सामर्थ देता है कलीसिया के अंदर, चर्च के अंदर, ताकि उनके द्वारा चमत्कार के काम हो। मर्जी किसकी है? पवित्र आत्मा की, परमेश्वर की। जब वो चाहे होगा, मेरे चाहने से नहीं होगा। लेकिन मेरे लिए, मुझे कहा गया है कि मैं तीव्र इच्छा रखूं, और मुझसे ये भी कहा गया है कि मैं बड़े से बड़े वरदान के लिए चाहत रखूं। बड़े से बड़े का मतलब या उत्तम वरदान के मतलब जिसकी इस समय सबसे ज्यादा जरूरत है। आज इस समय एक घंटे के बाद किसी और वरदान की जरूरत होगी, वो किसको पता है? पवित्र आत्मा को पता, मुझे नहीं पता। इसलिए मैं चाहत रखूं कि कलीसिया के अंदर इस समय जितने लोग यहाँ पर हैं, इस मंडली में इस समय क्या जरूरत है परमेश्वर को मालूम है, उसके अनुसार वो वरदान किसी के भी द्वारा जारी करेगा। और आपके मन में होना चाहिए कि आज मेरे द्वारा हो, यह सबके मन में होना चाहिए, तभी आपके द्वारा काम होगा। चाहे आप उधर बैठे या इधर खड़े हो जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता, पवित्र आत्मा आपके द्वारा काम करेगा। हमने चमत्कारों के विषय में देखा। पुराना नियम में मैंने आपको बताया था कि चमत्कार बहुत हैं, लेकिन हमने पुराने नियम में नहीं गए थे, हम सिर्फ नए नियम से देखे थे। कारण ये है कि यीशु मसीह ने कहा था कि जो काम मैं करता हूं तुम भी करोगे, जो कोई मुझ पर विश्वास करता है। ये नहीं लिखा, ये नहीं कहा था कि जो लीडर्स होंगे आने वाले ज़माने में 2000 साल के बाद जो बड़े-बड़े लीडर्स होंगे, नहीं नहीं, ऐसा नहीं कहा था। जो कोई, बाइबल का सबसे खूबसूरत दो शब्द है, कौन सा है? जो कोई, क्योंकि उसमें हम सब है, कोई और योग्यता नहीं है। जो कोई मुझ पर विश्वास करता है, ये सब काम जो मैं करता हूं वो भी करेगा, इससे वरन इससे बड़ा काम करेगा। यीशु मसीह प्रचार करता था, शिक्षा देता था, बीमारों को चंगा करता था, चमत्कार करता था, परमेश्वर का प्यार लोगों पर प्रकट करता था, परमेश्वर की सहानुभूति, परमेश्वर की करुणा, सब कुछ यीशु मसीह के द्वारा लोगों पर प्रकट हुई है। यीशु मसीह लोग जब गलत काम करते थे उनको डांटता भी था, उनको समझाता भी था। ये सब काम हम भी कर सकते हैं, बल्कि हमें करना चाहिए, हमारे द्वारा होना चाहिए। ऐसी चाहत हमें रखनी चाहिए, क्योंकि देने वाले ने वायदा किया है।
तो चर्च में हम सिर्फ कुछ पाने के लिए नहीं, पुराने लोगों से बात कर रहा हूँ, विश्वासियों से। नए लोग अभी फिलहाल पाने के लिए आते हैं। हम किस लिए हैं? कुछ पाने के लिए भी और कुछ देने के लिए भी, कि मेरे द्वारा आज परमेश्वर का प्यार और परमेश्वर की सामर्थ लोगों पर प्रकट हो। और फिर जो कुछ हम कलीसिया के अंदर करते हैं हम बाहर जाके भी कर सकेंगे। कुरिन्थियों की पहली पत्री में आप पहुँच गए ना, तो हम बारहवां अध्याय को पढ़ते हैं। कुरिन्थियों की पहली पत्री बारहवां अध्याय को पढ़ते हैं, सात से लेके हम पढ़ते हैं। हर, हर अध्ययन में हम इस पैसेज को पढ़ते हैं, आज फिर से पढ़ेंगे। किंतु सबको लाभ पहुँचाने के लिए हर एक को आत्मा का प्रकाश दिया जाता है। हर एक को, आपको इस शब्द को पढ़ के सुन के खुश हो जाना चाहिए, क्योंकि इसमें आप हैं। क्योंकि एक को आत्मा के द्वारा बुद्धि की बातें दी जाती है और दूसरे को उसी आत्मा के अनुसार ज्ञान की बातें, किसी को उसी आत्मा से विश्वास और किसी को उसी एक आत्मा से चंगा करने का वरदान दिया जाता है। फिर किसी को सामर्थ के काम करने की शक्ति और किसी को भविष्यवाणी और किसी को आत्माओं की फर्क और किसी को अनेक प्रकार की भाषा और किसी को भाषाओं का अर्थ बताना। परंतु ये सब प्रभावशाली कार्य एक ही आत्मा कराता है और जिससे जो चाहता है वह बांट देता है। एक ही आत्मा सबके द्वारा या हर एक के द्वारा काम करता है और वो अपनी मर्जी के अनुसार किसी एक को एक वरदान देता है उस समय के लिए, किसी दूसरे को एक दूसरा वरदान देता है। कोई भी वरदान हमारे अंदर परमानेंटली नहीं रहता हमेशा के लिए। परमेश्वर की मर्जी के अनुसार आज एक वरदान काम करेगा तो अगले संडे हो सकता है दूसरा करे हमारे द्वारा, मतलब मेरे द्वारा, आप में से हर एक के द्वारा। अभी हमने दसवां पद में देखा ना, किसी को सामर्थ्य के काम करने की शक्ति और किसी को भविष्यवाणी की शक्ति या भविष्य, भविष्यवाणी का वरदान, द गिफ्ट ऑफ प्रोफेसी। आज हम भविष्यवाणी के विषय में थोड़ा सा अध्ययन करते हैं, गिफ्ट ऑफ प्रोफेसी। भविष्यवाणी सबसे पहले आप जानिए भविष्य की बातें नहीं है, क्योंकि इसमें भविष्य शब्द जुड़ा हुआ है तो पढ़ते ही सुनते ही हमारे दिमाग में क्या आता है, कुछ भविष्य की बातें बताई जाएगी। प्रोफेसी शुरू से, प्रोफेसी अंग्रेजी में जो है हमारे दिमाग में एक ही कुछ प्रेडिक्शंस होंगे, नहीं। भविष्यवाणी को जानने के लिए आपको पुराने नियम का अध्ययन करना होगा। फट से एक बार सारे किताबों को खोल के, अभी नहीं खोल के देखिए, जितने भी प्रोफेटिक बुक है, जितने भी प्रोफेट्स थे, आप देखिए वो क्या करते थे। वो भविष्य की बातें कभी-कभी करते थे, ज्यादातर वो क्या बात करते थे, वो हमेशा परमेश्वर की ओर से विश्वासियों से और अविश्वासियों से बात करते थे।
परमेश्वर की ओर से जब कोई जन लोगों से बात करता है उसको भविष्यवाणी कहता है। परमेश्वर की इच्छा, परमेश्वर की योजना लोगों को बताना या फिर याद दिलाना। आज के बाद जब आप पुराना नियम की पुस्तकों को पढ़ेंगे, खास करके शुरुआत के पाँच किताबों को हटा के बाकी जितने भी किताबों को पढ़ेंगे जिसको प्रॉफिट्स कहते हैं, भविष्यवक्ता कहते हैं, उसमें आप ध्यान से देखना कि लोगों को हमेशा वो समझाते थे। कौन सी बातें जो पहले बता, बताई जा चुकी है। पुराने नियम की शिक्षा उनको याद दिलाते थे, उनको समझाते थे, उनको चिताते थे, उनको वार्निंग्स दिए जाता था। और कभी-कभी भविष्य की बातें भी उनको बताई जाती थी। लेकिन हमारे साथ क्या है, जैसे ही हमने भविष्यवक्ता पढ़ा, हमारे दिमाग में है कि भविष्य की बातें होगी। तो प्रोफेसी या भविष्यवाणी का मतलब भविष्य नहीं है, वर्तमान है। पुराने नियम के भविष्यवक्ता हमेशा उस समय के लोगों से उस समय की बातें करते थे और कभी-कभी भविष्य में आने वाली बातें भी उनको बताई जाती थी। इसलिए नया नियम में भी, यानी आज के युग में 2021 में जब कोई भविष्यवाणी करता है तो वो व्यक्ति प्रभु यीशु मसीह की ओर से बोलेगा और प्रभु यीशु मसीह की इच्छा लोगों पर जाहिर करेगा। भविष्यवाणी का यह मतलब है। आज अगर इस, इस मंडली में, इस ग्रुप में भविष्यवाणी करता है तो वो क्या करेगा? प्रभु यीशु मसीह की ओर से आपसे बात करेगा। प्रभु यीशु मसीह की बातें आपको याद दिला सकता है। प्रभु यीशु मसीह की ओर से आपको चेतावनी दे सकता है और ज़रूरत है तो आने वाली बातों का भी विषय में वो बता सकता है। ये ध्यान रखना। भविष्यवाणी या प्रोफेसी को और भी अगर अच्छी तरह समझना चाहते हैं तो आप एक पन्ना पलट लीजिए, चौदहवां अध्याय में आइए, वहां पर चौथा पद को देखेंगे, 14:4। भविष्यवाणी का उद्देश्य या मकसद हमें समझ आए तो हमें भविष्यवाणी और भी अच्छी तरह समझ आएगी। चौदह का चार में लिखा है कि जो अन्य भाषा में बातें करता है वे अपनी उन्नति करता है, परंतु जो भविष्यवाणी करता है वो कलीसिया की उन्नति करता है। तो भविष्यवाणी या प्रोफेसी का पर्पस क्या है? कलीसिया मजबूत हो जाए, कलीसिया को उन्नति मिले, कलीसिया स्ट्रांग हो जाए। तो कलीसिया को, कलीसिया कौन है? चर्च कौन है? हम सब मिलके हैं। तो हम में से हर एक को प्रभु यीशु मसीह में और प्रभु यीशु मसीह में जो हमारा विश्वास और भरोसा है उसमें मजबूत करने के लिए आज हमें जो कुछ भी सुनना चाहिए वो सुनाया जाएगा।
हमें से हर एक को कौन सी बात सुनने से आज हम प्रभु में मजबूत हो जाएँगे? कौन सी चेतावनी सुन के हम प्रभु की ओर ध्यान करेंगे? कौन सी बात याद दिलाने से हमें पता चलेगा कि हमारा प्या-, हमारा परमेश्वर हमें कितना प्यार करता है? कौन सी बात याद दिलाने से और समझाए जाने से आपको समझ आएगा कि परमेश्वर को मेरी परवाह है, उससे मुझे मेरा ध्यान है। वो बात जब बताई जाती है वो भविष्य की बातें नहीं होती, वो वर्तमान की बातें हैं। उसको कहता है भविष्यवाणी, प्रोफेसी। जैसे बाकी वरदानों के लिए लिखा ना सातवां पद में, बारह का सात में, कि सबको लाभ पहुँचाने के लिए, इसी तरह भविष्यवाणी भी हमारे लाभ के लिए है। अगर आप प्रभु में मजबूत हो रहे हैं तो आपका लाभ हो रहा है ना, फायदा हो रहा है ना, बिजनेसमैन फायदा हो रहा है ना। अगर आपको पता चल रहा है कि प्रभु को वाकई में मेरी परवाह है तो आपको फायदा है ना उससे। जो लोग निराश होकर बैठे हैं उन्हें पता चलता है कि परमेश्वर को मेरी परवाह है, वो निराशा एकदम गायब हो जाता ना। ये है भविष्यवाणी। भविष्यवाणी, भविष्य आप भूल जाइए, अभी वर्तमान में है, हम अभी की बात करते हैं। भविष्यवाणी में वर्तमान की बातें ज़्यादा होती है, इसलिए हमें सारे आत्मिक वरदानों के धुन में रहना चाहिए, तीव्र इच्छा रखना चाहिए, और खास करके भविष्यवाणी हो, भविष्यवाणी हो, प्रोफेसी हो, ताकि मैं मजबूत हो जाऊँ। तो भविष्यवाणी या प्रोफेसी से हमें क्या फायदा है? मैं प्रभु में मजबूत हो जाता हूँ, मेरा विश्वास मजबूत हो जाता है, मेरा भरोसा बढ़ जाता है और मैं अपनी समस्याओं से बाहर आ जाऊँगा। जो चीज मुझे परेशान कर रही है उससे मैं बाहर निकलूँगा। कारण क्या है? परमेश्वर ने आज मुझसे बात करी। भविष्यवाणी के द्वारा प्रभु यीशु मसीह आप में से हर एक से बात करता है। बात यह है कि जब आप कलीसिया में होते हैं या खुद अपने घर में प्रेयर में होते हैं तो पवित्र आत्मा आपसे बात करता है। कुछ लोग पवित्र आत्मा की बातों को समझ पाते हैं। आप आराधना के बीच में भी पवित्र आत्मा हर एक जन से बात करने की कोशिश करता है, लेकिन कुछ लोग पकड़ लेते हैं कि आज पवित्र आत्मा मुझसे बात कर रहा है। कुछ लोग सुन के अनसुनी कर देते हैं, सुन लेते हैं लेकिन नजरअंदाज करते हैं, हो सकता है किसी और के लिए होगा। लेकिन परमेश्वर हमें इतना प्यार करता है, कि किसी एक या दो या तीन जन के द्वारा पवित्र आत्मा पूरी चर्च से बात करता है। उसके अलावा टीचिंग के समय में भी, प्रचार के समय में भी पवित्र आत्मा विश्वासियों से बात करता है। कुछ लोग समझ पाते हैं, कुछ लोग पकड़ लेते हैं कि ये बात आज मेरे लिए है, कुछ लोग नहीं समझ पाते। जो लोग सुन के ठीक होने के लिए आते हैं वो पकड़ पाते हैं। पिछले बार हमने देखा था ना, लूका सुसमाचार, लूका का सुसमाचार में देखा था ना, लोग उसकी सुनने के लिए और फिर ठीक होने के लिए आते थे। जो सुनने के लिए आते हैं, जो लोग सोने के लिए आते हैं, वो, वो, वो उनको नहीं सुनाई देता ना, वो नहीं पकड़ पाते ना। जो लोग इस इच्छा से आते हैं कि आज मैं समझूँगा कि परमेश्वर मुझसे क्या कह रहा है, मैं आज ध्यान से सुनूँगा और समझूँगा, तो उनको समझ मिलती है, वो प्रभु में स्ट्रांग हो जाते हैं। एक और पद को देखते हैं। अभी मैंने आपको चौदह, चौदहवां अध्याय में जाने के लिए कहा था ना, कुरिन्थियों की पहली पत्री चार में से हमने पढ़ा था कि जो भविष्यवाणी करता है, जो प्रोफेसी करता है, वो कलीसिया को या कलीसिया की उन्नति करता है। तीसरा पद को देखिए, उसमें क्या लिखा है। तीसरा पद में लिखा है कि परंतु जो भविष्यवाणी करता है वो मनुष्यों से, हम सब मनुष्य है ना, ओके, कोई फरिश्ता तो नहीं है ना अभी, स्वर्गदूत तो कोई नहीं है ना, ओके ग्रेट। तो हमसे उन्नति, उपदेश और शांति की बातें करता है। अंग्रेजी में जो पढ़ रहे हैं, आपके बाइबल्स में लिखा होगा prophecy strengthens, encourages and comforts people. या प्रोफेसी, अगर पुराना वर्जन है आपके पास, किंग जेम्स या न्यू किंग जेम्स, उसमें लिखा होगा prophecy edifies, exhorts and comforts. और हिंदी में उन्नति, उपदेश और शांति। मैंने आपको अभी बताया है कि भविष्यवाणी या प्रोफेसी जो है परमेश्वर के या यीशु मसीह की ओर से एक इंसान बोलता है और उससे हमें उन्नति मिलती है। अभी हमने पढ़ा तीसरा पद में कि चर्च, पूरी चर्च, यानी चर्च का एक एक जन के लिए है ये कि वो प्रभु में मजबूत हो जाए, टू स्ट्रेंथन द चर्च। अब एक सवाल ये आता है ना, मैं बता चुका हूँ उस, इसका जवाब, हम कैसे मजबूत हो जाते हैं? जो जो बातें हमें सुनने को मिलती है, इस पद में लिखा है कि हिंदी में लिखा है उपदेश और शांति के द्वारा, लेकिन आपके अंग्रेजी बाइबल में थोड़ा सा और अच्छा और सही रीति से लिखा है by encouraging and comforting us.
पवित्र आत्मा अपनी बातों के द्वारा आपको प्रोत्साहन देता है या आपको प्रोत्साहित करता है। ऐसी कुछ बात आपको बताएगा जिससे आप प्रभु की बातों को लेके प्रोत्साहित हो जाएँगे और फिर आपको तसल्ली मिलेगी, सांत्वना मिलेगी, दिलासा मिलेगा आपको। अब आपको कुछ याद आ रहा है? क्या इस चर्च में भविष्यवाणी होती है? कुछ याद आ रहा है आपको? होती है। आराधना के बीच में आपको बताया गया कि कुछ लोगों में डिप्रेशन है। फिर आपको बताया गया कि आपको क्या करना चाहिए। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको डिप्रेशन से छुटकारा मिलेगा। आपको बताया गया था। ये भविष्य की बात है या वर्तमान की बात है? वर्तमान की बात है। पवित्र आत्मा को मालूम था कि कुछ लोग बैठे हैं जिनमें डिप्रेशन है, जो डिप्रेस, जो डिप्रेस्ड है, और पवित्र आत्मा ने उपाय बताया। हमने प-, कुछ समय पहले पढ़ा था ना ज्ञान की बातें। एक जानकारी मिली पवित्र आत्मा से कि कुछ लोगों में डिप्रेशन है। आप में से किसी ने जाके बताया था रीना को, मैं बहुत डिप्रेस्ड हूँ आज? नहीं बताया ना, अच्छा किया। और बुद्धि की बातें, बुद्धि की बातें इसमें क्या थी? आप उस दुष्ट आत्मा को अपने जीवन से निकलने के लिए बोलो, और जब आपने ऐसा किया आपको छुटकारा मिला। तो प्रोफेसी के द्वारा, यानी प्रोफेसी या भविष्यवाणी में ज्ञान की बातें होती है, बुद्धि की बातें होती है। आप अगर गलत रास्ते में चल रहे हैं तो आपको बताया जाता है कि आप गलत रास्ते में हैं, और फिर सही रास्ता क्या है वो भी आपको बताया जाता है। यह है भविष्यवाणी। आप किस दलदल में हैं अभी आपको समझ आता है। जैसे आपने सुना डिप्रेशन, आपने कहना मैं हूं, मतलब जिनमें डिप्रेशन था, जो लोग ठीक थे उनको तो बताते कि यह मेरे लिए नहीं है। मतलब जो लोग डिप्रेशन में थे आपको पता चल गया ना, हाँ ये मेरे लिए है। आपके कान खड़े हो गए, मैं कैसे ठीक हो सकता हूँ या हो सकती हूँ। फिर आपको बताया गया ये परमेश्वर का प्यार है हमारे लिए। और जब आपको छुटकारा मिला, आप मजबूत हो गए ना, और आपको पता चला कि वाकई में परमेश्वर मुझे प्यार करता है।
मैं तो पीछे, पिछले सोमवार से लेके अभी तक डिप्रेशन में था, निराश होके जी रही थी या जी रहा था, और लेकिन यहाँ आते ही मुझे पता चला कि मेरा परमेश्वर प्यार, पहले भी पता था लेकिन इतना ध्यान नहीं दिया, लेकिन परमेश्वर ने मुझे पकड़ लिया, मुझे बताया कि मैं तुम्हें प्यार करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि तुम डिप्रेशन से बाहर रहो। ये परमेश्वर का प्यार है ना, उसको मेरी परवाह है। भविष्यवाणी से जब ऐसी बातें होती है तो हम प्रोत्साहित हो जाते हैं ना, एक प्रोत्साहन महसूस करते हैं ना, और एक तसल्ली महसूस करते हैं ना। और हो सकता है कि पूरे, पूरे हफ्ते का पेट्रोल आपको मिल गया हो, आपकी गाड़ी चलती रहेगी, और बीच में अटक भी जाती तो आपको याद आएगा, संडे को, संडे को, संडे को प्रभु ने मुझे पकड़ा था और बताया था कि मुझे तेरी परवाह है। कैसे बताया था कि मेरी परेशानी के बारे में प्रभु ने बताया और उपाय भी बताया। तो बुधवार को जाके गा-, गाड़ी रुक भी जाती है तो आगे को चलेगी, है ना, अगले संडे तक। फिर अगले संडे जब आएँगे फिर कुछ सुनने को मिलेगा। उसके अलावा वचन का अध्ययन जब हम करते हैं या प्रचार जब हम करते हैं, उसमें भी आपको प्रोस-, प्रोत्साहित करने के लिए कुछ बातें बताई जाती है, आपको तसल्ली देने के लिए, आपको ये बताने के लिए कि परमेश्वर कितना प्यार करता है और उसको कितनी परवाह है आपकी। इन सब वरदानों की हमें चर्च के अंदर ज़रूरत है और हमें उसकी चाहत रखनी चाहिए, तीव्र इच्छा रखनी चाहिए। हिंदी में उपदेश और उन्नति क्यों लिखा है मैं आपको बताऊंगा। वो ट्रांसलेशन जो है पूरी तरह से गलत नहीं है, लेकिन वो पूरा मतलब आपको नहीं समझाता। उन्होंने उस समय के ट्रांसलेटर्स ने ये शब्द क्यों चुना मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा, लेकिन इससे पहले एक बात बताता हूँ। पवित्र आत्मा को लेके यीशु मसीह ने उस समय के विश्वासियों से कहा था, जो कि हमारे लिए भी है। यूहन्ना का चौदहवां अध्याय का सोलहवां पद में यीशु मसीह ने कहा था, एक मिनट मैं सही बोल रहा हूँ कि नहीं, एक बार देखता, हाँ, सोलहवां पद में है। यीशु मसीह ने कहा था, हिंदी में कहा था कि, मतलब यीशु मसीह ने तो अरामाइक में बोला था, लेकिन हिंदी में हमारे लिए अनुवाद है कि मैं तुम्हारे, तुम्हें एक सहायक दूंगा या, या तुम्हारे लिए एक सहायक भेजूंगा। आपको याद है चौदह का सोलह में, मैं तुम्हारे लिए एक सहायक भेजूंगा। और इंग्लिश ट्रांसलेशन में I will send you a comforter और ए काउंसलर और ए हेल्पर और ए एडवोकेट।
जो भी ट्रांसलेशन आप पढ़ रहे हैं। ओके, तो यीशु मसीह ने उस समय जो वायदा किया था उस समय की भाषा में, और जो कि यूनानी भाषा में लिखी जा गई थी उस समय, उस एक शब्द को हिंदी में तो सारे हिंदी वर्जन में हेल्पर, अम, सहायक है, लेकिन कुछ इंग्लिश वर्जन में आपको मिलेगा कंफर्टर, जैसे न्यू किंग जेम्स वगैरह में, और किसी में मिलेगा हेल्पर, किसी में मिलेगा एडवोकेट और किसी में काउंसलर। चार शब्द हो गए ना। इन चारों, ये चारों शब्द मिलकर भी उस एक शब्द का पूरा अर्थ नहीं बता पा रहे हैं। इसलिए कुछ और बाइबल में और भी शब्द इस्तेमाल हुए हैं इंग्लिश वर्जन में, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। इससे आपको समझ आना चाहिए कि पवित्र आत्मा कितना बड़ा है और कितने, कितनी सामर्थ्य है और कितना फायदा है आपको। और आप और मैं, मैं भी इसमें हूँ, हम लोग पवित्र आत्मा का ज़्यादा कदर नहीं करते, ज़्यादा परवाह नहीं करते पवित्र आत्मा की हमारे पास है और हम उससे पूछ सकते हैं और उसकी अगुवाई में हमें चलना चाहिए। एक मैंने बताया हेल्पर या सहायक, क्योंकि हमें उसकी हेल्प चाहिए। मसीह बन के रहने के लिए हमें पवित्र आत्मा की मदद चाहिए। उसके बिना हम परिपूर्ण रीति से मसीह बन के नहीं रह सकते, तो हमें उससे मदद लेना चाहिए ना। आप लोग जो पीछे बैठे हैं, पवित्र आत्मा से मदद लेना चाहिए ना, because he is our helper. उस अगर आप इच्छुक है तो मैं आपको यूनानी का शब्द बताता हूँ। यूनानी में है पाराक्लीटोस। मैथमेटिशियंस, पारा का मतलब क्या है? क्योंकि ये यूनानी शब्द हम इंग्लिश में भी इस्तेमाल करते हैं। पारा का मतलब क्या है? पी ए आर ए। तो एक वो हमारा हेल्पर है, दूसरा हमारा वो अंग्रेजी में कंफर्टर है, जो कि हमें प्रोत्साहन देने वाला। ये जो कंफर्टर शब्द है ना, ये है पैराक्लिसिस। पवित्र आत्मा क्या है? पैराक्लीटोस। और वो जो काम करता है वो है, वो है पैराक्लिसिस। इसका मतलब क्या है? वो आपको अपने पास बुलाकर आपसे बात करेगा, जिससे आप प्रोत्साहित महसूस करेंगे और आपको तसल्ली मिलेगी। तो पैराक्लीटोस क्या करता है? ही पैराक्लिसिस, राइट, जिससे आपको पास बुलाता है। पारा का मतलब है कि आपके साथ साथ पैरेलल लाइंस मैथमेटिक्स में, पैरेललोग्राम मैथ्स में, पैरामिलिट्री साथ साथ आपके साथ साथ रह के आपको पास बुलाएगा। जब आप दुखी है, परेशान है, निराश है, डिप्रेशन में है, तो वो क्या करता है? आपको पास बुलाता है, फिर आपसे बात करता है कि तुम्हें डिप्रेशन में रहने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मैंने तुम्हें अधिकार दिया है दुष्ट आत्माओं पर और तुम निकाल सकते हो। अच्छा, मैं निकाल सकता हूँ, निकल बाहर। आप प्रोत्साहित हो गए, आपको तसल्ली आ गई, आपको चंगाई भी मिली। तो भविष्यवाणी के द्वारा आपको चंगाई भी मिलती है। तो पवित्र आत्मा क्या है? आपका मददगार, आपका सहायक है, आपको प्रोत्साहन देने वाला है और आपका वकील है वो, एडवोकेट, क्योंकि वो आपके लिए वकालत करता है। यूहन्ना के पहली पत्री में लिखा है कि वो हमारा वकालत करने वाला है। और क्या है? वो हमारा इंटरसेसर है, यानी हमारे लिए वो निवेदन करता है, हमारे लिए निवेदन करता है और हम में से होकर भी निवेदन करता है। हमारा वो निवेदन करने वाला है और हमारा सलाहकार है, ही is our counsellor. हमें जब सलाह की ज़रूरत है तो हमें काउंसलर ढूँढने की ज़रूरत नहीं है, ये देखने की ज़रूरत नहीं कि पास्टर जेम्स से कब बात हो सकती है। आपके पास एक काउंसलर है। इसलिए कुछ इंग्लिश ट्रांसलेशन में लिखा है कि मैं तुम्हें एक काउंसलर भेजूंगा। और एक और शब्द है, ही is our स्ट्रेंथनर, हमें मजबूत करने वाला। अब कितने हो गए? किसी ने गिनती की? छह हो गए हैं। कंफर्टर, हेल्पर, एडवोकेट, स्ट्रेंथनर और इंटरसेसर। और कौन सा? हेल्प और एडवोकेट है ना? तो helper, comforter, advocate, intercessor, counsellor, strengthener, छह हो गए ना। एक और है स्टैंड बाय, यानी जो चौबीसों घंटे आपके साथ है आपकी सहायता करने के लिए, विशेष करके इमरजेंसी के समय में, उसको बोलते हैं स्टैंड बाय। और क्या चाहिए आपको? और कुछ चाहिए? और ये पवित्र आत्मा आपके अंदर है। मैं विश्वासियों से बात कर रहा हूं, आपके बाहर नहीं है। और ये सारे काम वो करता है। आप लोग नोट कर लिया? सातों को नोट कर लिया? Comforter, helper, counsellor, advocate, strengthener, intercessor, stand by. नहीं तो बाद में कर लेना, या तो मैं लिख के भेजूंगा व्हाट्सएप में अगर आपने नहीं लिखा है तो।
तो पवित्र आत्मा आपको अपने पास बुला के आपसे कुछ बातें करेगा जिससे आप प्रोत्साहन महसूस करेंगे, प्रोत्साहित हो जाएँगे और आपको तसल्ली मिलेगी, मन में तसल्ली मिलेगी, शरीर में चंगाई मिलेगी। तो ये वरदान होना चाहिए ना? नहीं, मैं कन्विंस नहीं हुआ। होना चाहिए, किसी किसी के द्वारा होना चाहिए, है ना? सभी कह रहे हैं कि होना चाहिए, कोई नहीं कह रहा है कि मेरे द्वारा होना चाहिए। कोई नहीं तैयार तो कम से कम मैं तो तैयार रहूँ। ऐसी चाहत रखनी चाहिए ना कि सब, सबके द्वारा हो, लेकिन कोई नहीं है तो मैं हूँ हाजिर, प्रेजेंट। हम स्कूल में पढ़ते समय ऐसे ही बोलते थे ना, प्रेजेंट, कि मैं हूँ, मैं तैयार हूँ। प्रभु ने पूछा था ना कि कौन जाएगा मेरी ओर से? मैं। अगर प्रभु स्वर्ग में से पूछ रहा होगा कि कौन बोलेगा मेरी तरफ से, मैं, मैं हूँ प्रभु, मैं तैयार हूँ। प्रोफेसी की हमें ज़रूरत है। हिंदी ट्रांसलेशन में जो उपदेश लिखा ना, उसका कारण ये है कि पवित्र आत्मा आज जैसे जो भविष्यवाणी हुई है उसमें उपदेश था ना, उसमें आपको बताया गया ना कि आप अगर वो एक आत्मा, दुष्ट आत्मा है, अगर आप उसको कहेंगे तो वो निकल जाएगी। एक शिक्षा आपको मिली ना, जो कि पहले भी आप, पहले से आप जानते हैं, तो आपको पवित्र शास्त्र की कुछ बात याद दिलाएगी, इसलिए हिंदी वालों ने उपदेश लिखा है। इंग्लिश में अनुवाद करने वालों ने यूनानी शब्दों को थोड़ा सा गहराई से देखा था, इसलिए एक ट्रांसलेशन है जिसमें ये सातों आपको मिलेगा। Amplified Bible, English Amplified Bible में ये सातों शब्द आपको मिलेंगे। कारण ये है कि पवित्र आत्मा आप में से हर एक को व्यक्तिगत तौर पर जानता है। जानकर खुशी हुई ना? और ये बात आप पहले से जानते हैं, अधिकतर लोग जानते हैं, लेकिन हम भूल जाते हैं। चर्च से निकलते ही हम भूल जाते हैं, है ना? दुनिया में घुसते ही हम ये सारी बातें भूल जाते हैं, हाथ पैर मारने लग जाते हैं जब कोई समस्या आती है। लेकिन पवित्र आत्मा के लिए हमने क्या सीखा कि वो स्टैंड बाई है। स्टैंड बाई का मतलब क्या है? चौबीसों घंटे हमारे साथ है, हमारी सहायता करने के लिए, विशेष करके इमरजेंसी के समय में। हम लोग क्या करते हैं इमरजेंसी के समय में? सौ नंबर नहीं, नहीं, मेरा तो सौ नहीं है, मेरा नंबर घुमा, घुमा लेते हैं आप, है ना? इमरजेंसी के समय में मेरा नंबर मैंने तो रीना, रीना ने तो पास्टर राहुल, आप घुमाते हैं। जबकि आपके पास चौबीसों घंटे आपको मदद पहुँचाने के लिए एक तैयार है और वो भरोसामंद है, रिलायबल है। वो स्टैंड बाय का मतलब ये नहीं कि धोखा नहीं देगा आपको।
हिंदी में मुझे इसके लिए बराबर कोई शब्द नहीं मिला, इसलिए मैं इतने सारे शब्दों का प्रयोग कर रहा हूँ स्टैंड बाई को समझाने के लिए। एक और बात, वो स्टैंड बाई है, सिट बाई नहीं। मतलब वो खड़ा है आपके लिए काम करने के लिए, बैठ के सो नहीं रहा है। जैसे सिक्योरिटी गार्ड्स होते ना, जिनको नौकरी दी जाती है रात को सोने के लिए, सिक्योरिटी गार्ड सो जाते हैं ना, उनको कुछ पता ही नहीं चलता क्या हुआ था, दो बार दो बार सीटी मार के बैठ के सो जाते। लेकिन ये जो है पवित्र आत्मा, वो बैठता नहीं, खड़ा है, स्टैंड बाय। मैं विश्वासियों से बात कर रहा हूं, तो कोई छोटी चीज नहीं है वो जो परमेश्वर ने कहा ना कि मैं तुम्हें दूंगा और दिया है, आपके पास है। पवित्र आत्मा के वरदानों को समझने के लिए पवित्र आत्मा को समझना चाहिए पहले। और ये सारे काम वो भविष्यवाणी के द्वारा करता है, हमें प्रोत्साहन, हमें प्रोत्साहित करता है, हमें तसल्ली देता है, हमें शांति देता है। इसलिए हिंदी बाइबल में शांति लिखा है कि वो हमें प्रोत्साहित करते हुए, तसल्ली देते हुए, सांत्वना देते हुए मजबूत बना देता है। इसका मतलब चर्च में कोई कमजोर नहीं रहना चाहिए ना। फिर विशेष करके इस चर्च में किसी को भी कमजोर नहीं रहना चाहिए आत्मिक रीति से। क्यों? क्योंकि आपके पास पवित्र आत्मा है आपको समझाने के लिए, याद दिलाने के लिए। और हर संडे, बाकी दिनों में भी आपसे वो बात करता है, लेकिन हर संडे आपसे बात करता है किसी ना किसी के द्वारा, और विशेष करके टीचिंग के द्वारा। ध्यान रखना, ये जो भविष्यवाणी है ये सिर्फ इस ग्रुप के लिए है, सारी चर्चेस के लिए नहीं है। जो भी बातें बताई जाती है यहाँ पर मौजूद वर्तमान में जो लोग हैं उनके लिए है, और वो हो सकता है सिर्फ आज के लिए हो, हो सकता है कि कुछ दिनों, महीनों, सालों के लिए हो, लेकिन हमारे लिए है। ये बातें हम दूसरों को जाके नहीं दे सकते कि हमारे चर्च में ये भविष्यवाणी हुई थी। हो सकता है कि इन बातों से वो सीख सके, लेकिन उनसे पवित्र आत्मा बात नहीं कर रहा है भविष्यवाणी के द्वारा, हमसे बात कर रहा है। ये ध्यान रखना, कोई यूनिवर्सल प्रोफेसी नहीं आती, बहुत कम। जैसे कोविड से पहले एक भविष्य की बात हमें बताई गई थी कि आप लोग क्या, वो क्या करना चाहिए था, किसी को याद है? पैसे ज़्यादा खर्च मत करना, आपके पास कैश होना चाहिए, बताया गया था ना। और कोविड के समय में आपको कैश की ज़रूरत पड़ी थी ना। बहुत कम ऐसी भविष्यवाणी आती है जो भविष्य के लिए हो, वो भी हमसे कहा था। सारे चर्चेस में क्या बोला था हमें नहीं मालूम।
भविष्यवाणी कभी-कभी आपसे निवेदन करती है, यानी पवित्र आत्मा कई बार आपको अपनी बातें याद दिला से के आपसे रिक्वेस्ट करता है, जबकि वो आज्ञा दे सकता है लेकिन रिक्वेस्ट करता है। और कभी-कभी आपको डांट भी देता है। बीते समय की भविष्यवाणियों को याद करके देखो, आपको डांट भी पड़ी होगी कभी-कभी। तो हमें सहारा देने के लिए हमसे प्यार से भी बात करता है, कई बार परमेश्वर हमसे रिक्वेस्ट करता है। जैसे रोमियो की पत्रिका बारह के एक में लिखा ना कि मैं परमेश्वर की करुणा स्मरण दिला के तुमसे विनती करता हूँ। परमेश्वर को विनती करने की क्या जरूरत है? वो परमेश्वर का प्यार है, हमसे प्यार से कह रहा है कि ऐसा मत करो। लेकिन कभी-कभी परमेश्वर डांट भी देता है। परमेश्वर कभी हमें चुनौती भी देता है, चैलेंज करता है अलग-अलग तरीके से। यानी कलीसिया की सभी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए पवित्र आत्मा भविष्यवाणी का इस्तेमाल करता है। इस समय हमें क्या ज़रूरत है उसके अनुसार वो आज बात करेगा। अगले संडे जब हम इकट्ठा होंगे, हम में से हर एक की ज़रूरत अलग किस्म की होगी, उसके हिसाब से वो देखेगा कि किस किस की कौन कौन सी ज़रूरत के अनुसार मुझे बात करनी है। कभी-कभी एक से ज़्यादा बार हमने, हमें सुनने को मिला ना कि आज कुछ लोग मन में बड़ा भार लेके, बोझ लेके बैठे हैं, सुनने को मिला था ना। और जब आपको पता चला कि ये मेरे लिए है, अच्छा लगा ना, परमेश्वर मुझे बुला रहा है, मेरे, मुझे पास बुला रहा है, मुझसे बात कर रहा है। कुछ लोग बोझ लेके बैठे हैं और आपको यीशु मसीह कहता है कि वो मो-, बोझ जो है मुझे दे दो। ऐसा याद है किसी को? उस समय अच्छा लगा था ना कि परमेश्वर मुझे कितना प्यार करता है। पास्टर जेम्स प्यार करता है नहीं करता, इसको उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, परमेश्वर मुझे प्यार करता है। पास्टर जेम्स से बोला अभी प्रेयर कराने तो अभी नहीं समय है, थोड़ी देर के बाद करूँगा, लेकिन परमेश्वर के पास हमेशा समय है, उसको परवाह है मेरी। मुझे को आप फ़ोन करते तो नहीं मिलता बारह बजे तक, नहीं उठाता हूँ मैं किसी का फ़ोन, तो कोई बात नहीं, है ना वो मेरे साथ। और इसी तरह चंगाई को लेके कई बार परमेश्वर बात करता ना, जैसे आज बात हुई, और आज किसी के पीठ में दर्द को लेके, पेट में दर्द को लेके परमेश्वर ने बोला ना, और जब आपको जिनका भी पेट में दर्द था आपको अच्छा लगा ना, परमेश्वर मुझसे बात कर रहा है, अभी मेरी बारी है ठीक होने का। जिनके पीठ में दर्द था, जिनके शरीर में कुछ और भी बोला था, बेसिकली आज दर्द को ठीक होना था, तो जिन जिनके पास ये समस्या थी आपको अच्छा लगा ना, अरे परमेश्वर मुझसे बात कर रहा है आज, और फिर आप ठीक भी हो गए। और कई बार ऐसा होता है, ये बाकी लोगों के द्वारा भी होना चाहिए ना। आपको पता है बाकी लोगों के द्वारा क्यों नहीं हो रहा है? आपको पता है? धीरे धीरे लोग बोल रहे हैं। हम तीव्र इच्छा नहीं रखते और हम सोचते हैं कि ये मैं इस लायक नहीं हूँ शायद, या मेरे द्वारा देखा, देखा जाएगा हो नहीं। परमेश्वर ने नहीं बोला कि देखा जाना, परमेश्वर ने कहा कि इसके लिए तीव्र इच्छा रखो तभी होगा। कुछ लोग कहते हैं कि परमेश्वर ने मुझे इस्तेमाल करना हो तो कर लेगा, परमेश्वर कहता है मैं नहीं कर रहा हूँ। क्यों? क्योंकि परमेश्वर ने बोला कि तीव्र इच्छा रखो, चाहत रखो। कुछ लोग परमेश्वर से भी, अपने आप को परमेश्वर से भी स्मार्ट समझते हैं। अरे परमेश्वर तो परमेश्वर है, उसने इस्तेमाल करना हो तो कर लेगा, नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि उसने बोला कि इच्छा रखो। और पवित्र आत्मा इस तरह भविष्यवाणी के द्वारा हमें शांति और तसल्ली देता है, हमें प्रोत्साहित करता है, और कभी-कभी मैंने बोला आपको चेतावनी देता है, और कभी-कभी आपको डांटता है, और कभी-कभी आपको आपके मन में आपके अपनी गलतियों को लेके, आपके पापों को लेके आपसे बात करता है। आपके अंदर कन्विक्शन आ जाता है, आप कायर हो जाते हैं, निरुत्तर हो जाते हैं, आपको समझ आता है कि मैंने गुनाह किया है, और फिर उस गुनाह से बाहर आने का तरीका भी आपको बता देता है। तो भविष्यवाणी में ये सारी बातें हैं। और भविष्यवाणी सिर्फ विश्वासियों के लिए नहीं, अविश्वासियों के लिए भी है। कुरिन्थियों की पत्री में चौदहवां अध्याय का पच्चीसवें पद में लिखा है, चौबीस और पच्चीस में, कि अविश्वासी लोग भी भविष्यवाणी सुनकर कन्विक्ट हो जाते हैं, उन्हें पता चल जाते हैं कि मैं पापी हूं, और उन्हें यह भी समझ आता है कि पाप से बाहर आने का तरीका क्या है, यीशु मसीह। यानी भविष्यवाणी जो है, प्रोफेसी जो है, परमेश्वर का प्यार और उसकी सामर्थ का हमारे बीच में प्रकट होना है। सबसे ज़्यादा उसका प्यार, वो कितना हमें प्यार करता है।
और मैंने आपको बताया कि ये भविष्य के लिए नहीं है, अभी के लिए है, लेकिन सभी भविष्यवाणी जो है, प्रोफेसीज जो है, उसे परखने की जरूरत है। We need to जज एवरी प्रोफेसी। ये भी इसी चौदहवां अध्याय में लिखा है। जो भी बोला जाता है उसे परखने की जरूरत है। हम आँख बंद करके विश्वास नहीं कर सकते। यानी परमेश्वर चाहता है कि विश्वासी लोग, अविश्वासियों की बात नहीं, जो विश्वासी चर्च में बैठे हैं वो सतर्क होकर बैठे और God expects them to be active listeners. ये नहीं कि कुछ भी बोला गया और आपने बोला आमीन या हालेलुया, नहीं, ध्यान से सुनो और देखो ये सही है, ये सही बोला जा रहा है। लीडर्स की जिम्मेदारी है खास करके देखना कि ये सही बोला गया है। हमने कुछ सालों पहले या कुछ सालों पहले तक हम एक क्लास देते थे, वॉकिंग इन spiritual gifts, आत्मिक वरदानों में चलने के बारे में हम शिक्षा देते थे और उसमें हम प्रैक्टिस कराते थे, क्योंकि हर क्लास में हम प्रैक्टिस देते हैं और लोगों को खूब प्रैक्टिस करवाया था, सुन के या विजन देख के, सपना देख के तो नहीं बोल सकते थे क्योंकि उसके लिए सोना पड़ता है, तो विजन देख के या सुन के या महसूस करके बोलना, और सबने अच्छा किया था। उसके बाद हमने कहा था कि अब आप चर्च में आराधना के समय में परमेश्वर आपसे जब कुछ कहता है तो आप हमें बताना, और सब, सब सुनने लगे, सब बोलने भी लगे। एक समय में ऐसा था कि लाइन लगे रहते थे हमें बताने के लिए कि मैंने ये सुना, मैंने मुझे, मुझे ये दिखाई दिया, लेकिन धीरे धीरे वो बंद हो गया। पता है क्यों? वो इसलिए था कि यहाँ पे लिखा कि भविष्यवाणी को परखने की ज़रूरत है। वो वर्स एक बार ढूंढ लेना, मुझे मेरे पास लिखा हुआ नहीं है कहाँ पर है, वो चौदहवां अध्याय में है। आ, उसमें लिखा है कि एक, दो या तीन जन भविष्यवाणी करें और दूसरे लोग उसको परखें, लेट अदर्स जज। तो क्या होता था कि लोग भाग के आते थे और रीना को बता के जाते थे, फिर हम देखते थे और हमें पता चलता था कि ये परमेश्वर की ओर से नहीं है। और कुछ लोग आके जो बताते थे वो परमेश्वर की ओर से जरूर था, लेकिन वो पूरी कलीसिया के लिए नहीं था, सिर्फ उनके लिए था। तो धीरे-धीरे क्या हुआ, जब हमने उनको बताया ना कि ये चर्च के लिए नहीं है, आपके लिए है, तो उनको क्या लगा, अच्छा नहीं लगा। तो चौदह का उनचासवां पद में, फोर्टी नाइन्थ वर्स में, ट्वेंटी नाइन, ओके, उनतीस, ट्वेंटी नाइन में, तो कुछ लोगों को अच्छा नहीं लगा। अच्छा, मेरे लिए कहा गया कि ये सिर्फ मेरे लिए है, बाकी दूसरे का तो बोल दिया कि चर्च के लिए है। मतलब जो भी उन्होंने सोचा, ये तो मैं बता रहा हूँ, ऐसा जरूरी नहीं कि ऐसा सोचा हो, लेकिन उनको अच्छा नहीं लगा, फिर वो सुनना ही बंद हो गया उनका।
देखना ही बंद हो गया। और कुछ लोगों को जब हमने बोला कि आप जो कुछ भी आपने सुना है या देखा है वो परमेश्वर की ओर से नहीं है, तो उनको और भी बुरा लगा होगा, उन्हें सुनना और देखना बंद किया। इसलिए आज आप देखते हैं कि रीना को छोड़ के और कभी-कभी पास्टर राहुल को छोड़ के कोई और नहीं बोलता, और कभी-कभी सिस्टर संतोष के द्वारा और सिस्टर सुचेता के द्वारा कुछ आता है। बाकी लोग क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि हमारे देश में एक खास बातें हैं हमारे देशवासियों की, हम बहुत जल्दी बुरा मानते हैं, है ना। एक पौधा है ना जिसका नाम है अंग्रेजी में टच मी नॉट, उसको हिंदी में क्या बोलते हैं? चुई मुई। हम लोग उस चुई मुई की तरह है, जहाँ बताया गया है कि भाई आप गलत हैं, अच्छा मेरे लिए कहा गलत है। उससे पहले हम ऐसे होते हैं और जैसे ही सुनाया जाता है ना कि वो परमेश्वर की ओर से नहीं है, हम ऐसे हो जाते हैं, लटक जाता है गर्दन, चर्च ही आना छोड़ देते हैं कुछ लोग कुछ संडे के लिए, फिर आते हैं धीरे धीरे। क्या मैं सही नहीं बोल रहा हूँ? हमें ऐसा नहीं होना चाहिए। मुझे कुछ, अगर मुझे कहा जाता है कि वो सिर्फ मेरे लिए था तो मुझे खुश हो जाना चाहिए कि परमेश्वर को मेरी परवाह है, इसलिए मुझे बताया पर्सनली, पब्लिकली नहीं बताया, सबके सामने नहीं बताया कि तू गलत है, <laughs> चुपचाप बताया। चोरी करके बैठा हूँ, परमेश्वर ने धीरे से बोला कि देखो तूने चोरी की है। परमेश्वर चाहे तो सब सत्तर लोगों के सामने बता सकता था ना, बेइज्जती हो जाती। परमेश्वर प्यार करता है इसलिए अकेले बताया, खुश हो जाना चाहिए ना। अगर किसी दिन मैं खड़े होकर बोलूँ कि परमेश्वर दिखा रहा है कि दो चोर बैठे हैं चर्च में, बुरा लगेगा ना, सब अपने अपने सेलफोन को संभालेंगे। लेकिन जिसने चोरी की है उसको परमेश्वर धीरे से बोलता है तूने आज चोरी की है, तो वो सतर्क हो जाता है, वो अपनी गलती मान लेगा, जो उसने चोरी किया है वो वापस करेगा, किसी और को पता नहीं लगेगा। तो आप, आपको खुश हो जाना चाहिए कि जब आपको समझाया जाता है कि ये भविष्यवाणी सिर्फ आपके लिए है, और जब आपको बताया जाता है कि ये परमेश्वर की ओर से नहीं है, तो नाराज होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दुष्ट आत्माएँ भी आपसे बात कर सकती है। मैं बाइबल से आपको दिखा चुका हूँ, पतरस से यीशु मसीह ने कहा था कि जो बात तुम अभी बोल रहे हो ये परमेश्वर मेरे पिता ने तुम्हें दिखाया है। दो मिनट के बाद परमेश्वर ने कहा कि अभी जो तुम कर रहे हो शैतान से सुन के बोल रहे हो। तो दोनों बात एक, एक ही जगह पे है ना, मत्ती का सोलहवां अध्याय में। तो हमें बुरा नहीं मानना चाहिए। और ध्यान रखना, भविष्यवाणी में जो भी बातें बताई जाती है हमारे इस ग्रुप के लिए है, और हमें सिखाने के लिए, समझाने के लिए, सुधारने के लिए, हमें प्रोत्साहित करने के लिए और हमें तसल्ली पहुंचाने के लिए, ताकि हम मजबूत हो जाए प्रभु में। सिर्फ इस काम के लिए है। ये परमेश्वर के वचन जिस तरह से लिखा गया है वैसी बातें नहीं है।
इसलिए इसको परखा जाना जरूरी है। बाइबल में जो बातें लिखी है उसको आपको परखने की जरूरत नहीं है, उसमें परमेश्वर की ओर से मोहर है, सिग्नेचर है। लेकिन भविष्यवाणी में जो बातें बताई जाती है वो परखने की जरूरत है। आज हमने परख के देख लिया था ना, देखा था, क्योंकि आज चंगाई को लेके था, तो आपने कैसे परखा? कुछ लोग खड़े हो गए थे अपने आप ही, और जब खड़े हुए उनको बताया गया कि उनको क्या करना चाहिए, और फिर उनको, उन्होंने जब उस काम को किया तो उनको छुटकारा मिला। इस तरह भी हम परख सकते हैं, रिजल्ट से भी हम परख सकते हैं। ध्यान रखना, भविष्यवाणी करने के द्वारा आप भविष्यवक्ता नहीं बनते। ध्यान रखना, बाइबल में नया नियम में कुछ लोग हैं जिनको परमेश्वर ने भविष्यवक्ता होने के लिए चुना है, लेकिन भविष्यवाणी ये सबके लिए है, सब कर सकता है, कर सकते हैं, इससे आप भविष्यवक्ता नहीं बनते। भविष्यवक्ताओं के बारे में किसी और दिन हम अध्ययन करेंगे। फिलहाल इतना समझना काफी है कि अगर आपके द्वारा बार-बार चर्च में परमेश्वर कुछ बात कर रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप एक भविष्यवक्ता है या प्रोफेट है, नहीं, ऐसा नहीं है। और इस काम को अच्छी तरह करने के लिए, क्योंकि मैंने आपको बोला ना कि भविष्यवाणी जो होती है या प्रोफेसी जो हमें सुनने को मिलती है उसको परखने की ज़रूरत है। ये वरदान भी कलीसिया में सबके द्वारा काम करता है। अगले संडे हम उस वरदान के बारे में बात करेंगे, आत्माओं की परख, कि जो बात हमें सुनने को मिल रही है वो कौन सी आत्मा से है, क्या इसमें परमेश्वर का आत्मा है या कोई और आत्मा है। ये सारे वरदान परमेश्वर ने कलीसिया को दिए हैं। तो हमें क्या करना चाहिए? हमें बड़े से बड़े वरदान, बड़े से बड़े वरदान का कैसे पता चलेगा? वो पवित्र आत्मा को पता है। जिस वरदान से आज की तारीख में कलीसिया को उन्नति मिल सकती है, जिस वरदान से कलीसिया के सभी विश्वासी लोग मजबूत हो सकते हैं, वो है सबसे बड़ा। उसके लिए चाहत रखो, तीव्र इच्छा रखो। और जब आपको कुछ मिले तो आप ही आपसे बोलो, हम आपको बताएँगे आपने सही बोला है गलत बोला है, हम आपको बताएँगे। और हमेशा नम्र रहो, नहीं तो दिक्कत होगी। जब आपको बताया जाएगा कि ये आपके लिए है, आपको अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए नम्रता के साथ चलो और सुधारा जाने के लिए हमेशा तैयार रहो।
और ध्यान रखना, आत्मिक वरदान किस लिए है? हमें मजबूत करने के लिए, कलीसिया को यानी विश्वासियों को मजबूत करने के लिए। ये ध्यान में रखना, तब आपके लिए आसान हो जाएगा। तो आज से हम इस आत्मिक वरदान में भी चलने की चाहत रखेंगे और तैयार रहेंगे।